अब आपने इस वीडियो पर क्लिक करा है, इसका मतलब आप trading के लिए सीरियस है। मेरा नाम है भरत एंड मैं आया हूँ आपके लिए smart money concept को ईजी बनाने के लिए, ठीक है। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलिए स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको बता, बताता हूँ कि कैसे एसएमसी के बेसिस पे हमने एक छोटी सी वन मिनट में सेलिंग जो है वो करी थी, ठीक है। बट इसके लिए सबसे पहले चलते हैं फिफ्टीन मिनट्स में एंड समझते हैं कि आज मार्केट क्या कर रहा था या ऐसा ओवरऑल मेरा व्यू क्या था मार्केट को लेकर, ठीक है। तो बात है जब मैंने यहाँ पे ये ये मूव देखा, ठीक है, ये मूव था हायर हाई हायर लो का, ठीक है, जिसमें मार्केट प्रॉपरली कहीं पर भी जो है वो एक डीपर पुल बैक नहीं ले रहा था, ठीक है। और मैंने अपनी कम्युनिटी के साथ भी शेयर किया था दैट मार्केट को एक डीपर पुल बैक की ज़रूरत है, क्योंकि मार्केट काफ़ी कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा था without any proper inducement as well as एक प्रॉपर डीपर पुल बैक बनाए बिना, ठीक है। तो आफ्टर दैट जब मार्केट ने यहाँ पर, ठीक है, लिक्विडिटी को ग्रैब करा एंड उसके बाद शार्पली मार्केट ने नीचे गिर के चौक करा as in changeofcharacter. ये changeofcharacter doesn't show कि मार्केट जो है वो बिल्कुल बेयरिश हो गया, ठीक है। तो ये changeofcharacter ने मुझे ये दिखाया कि हाँ, अब मार्केट में एक डीपर पुल बैक आ सकता है and as you can see market एक डीपर पुल बैक दे ही रहा है उसके बाद से, ठीक है। अच्छा, बट हमने आज का कैसे सिनेरियो बुक किया, जब मार्केट ने कल, ठीक है, एज इन फ्राइडे को जब मार्केट ने यहाँ पे आईडीएम लिया, ठीक है, इंड्यूसमेंट लेने के बाद मार्केट में हमारे लिए जो है वो lower high and lower low confirm होते हैं, ठीक है, फॉर अ डाउन ट्रेंड। तो मार्केट ने आईडीएम लेने के बाद यहाँ पे, ठीक है, lower high and lower low को कंफर्म कर दिया। कब करा? लोअर लो कंफर्म हुआ यहाँ पर एंड लोअर हाई कब कंफर्म हुआ? लोअर हाई कंफर्म हुआ जब मार्केट ने क्या किया, वैसे मार्केट का आईडीएम यहाँ था बट हमने इस इस पुल बैक को एज अ यहाँ पे कंसिडर किया है, ठीक है। अदरवाइज मार्केट ने यहाँ पर ही आईडीएम को ले लिया था, ठीक है, बट हमने यहाँ लो को कंसिडर किया, ठीक है। इसके बाद मार्केट ना हाई जो था वो कहाँ पे कंफर्म हुआ, जब मार्केट ने ये स्ट्रक्चर को यहाँ पे ब्रेक करा, राइट। अच्छा, आज आज मार्केट ने क्या किया, आज मार्केट को मैं ऑब्जर्व करा तो मार्केट धीरे धीरे नीचे आया, एक छोटा सा पुल बैक बनाया, छोटा सा पुल बैक बनाने के बाद मार्केट फिर नीचे गया एंड मार्केट ने इस आईडीएम को ले लिया। नाउ आईडीएम लेते ही, ठीक है, market was going up and मैंने उसके बाद क्या किया, एक ऑर्डर फ्लो, ये हमारा ऑर्डर फ्लो होता है। ऑर्डर फ्लो मीन्स क्या होता है, ऑर्डर फ्लो के आगे वीडियो आने वाली है। Order flow is the last buying move before the sell. तो ये हमारा लास्ट जो बाइंग मूव था, ये हमारा लास्ट बाइंग मूव था बिफोर दिस सेल, ठीक है। इसको मैंने मार्क करा, मार्क किया तो मैंने देखा कि मार्केट वहीं से जो है वो रिजेक्शन एज इन रिएक्शन ले रहा है। प्लस मार्केट ने क्या किया था, लिक्विडिटी भी इस कैंडल पे स्वीप करी थी। अगर आप ध्यान से देखें तो लिक्विडिटी स्वीप हुई। तो मैंने क्या किया, I switch to one minute, ठीक है, टू सी कि क्या कोई पोटेंशियल एंट्री नीचे के लिए बन सकती है कि नहीं, बिकॉज मार्केट एक मिनट में भी काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा रहा था, ठीक है, market need some deeper pull back, right. तो फिर मैंने क्या किया, जब मैंने वन मिनट में स्विच किया तो आई ने एग्जैक्टली ऑर्डर फ्लो पे नहीं किया, ठीक है, उसके पहले से ही रिएक्शन दिया। अब रिएक्शन कैसे दिया और कैसे मैंने इस ट्रेड को पकड़ा वो समझाता हूँ मैं आपको, ठीक है। मार्केट ने यहाँ पर इस पॉइंट पे करा चौक, ठीक है। चौक क्यों किया, मार्केट ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, यहाँ पे ऊपर जाने के बाद मार्केट एक एग्रेसिवली, ये मेरी एक स्ट्रैटेजी है जिसके ऊपर भी वीडियो आने वाली है, ठीक है, बट फिलहाल के लिए ओवरऑल समझते हैं कि मार्केट ने यहाँ पे कर दिया चौक। चौक करा, सबसे पहली चीज़ मैंने क्या देखी कि मार्केट ने काफ़ी अग्रेसिवली चौक करा, एज इन काफ़ी अग्रेसिवली गिरा, लीविंग दिस इम्बैलेंस, ठीक है। ये काफ़ी सारा इम्बैलेंस मार्केट ने अपने लिए छोड़ दिया यहाँ पर, ठीक है, काफ़ी सारा इम्बैलेंस। तो the order block which was responsible for this heavy move, मैंने उसको मार्क कर लिया, ठीक है। एंड उसके बाद क्या किया, इस इस ऑर्डर ब्लॉक को मार्क करने के बाद, ठीक है, ऑर्डर ब्लॉक क्या होता है इस केस में, the last buying move before the sell, जो कि यहाँ पे था, ठीक है। तो मैंने इसको मार्क करा, इसको मार्क करने के बाद, ठीक है, आई वेटेड कि मार्केट जो है वो मेरे जोन पे अगर आता है तो आई विल बी सेलिंग, ठीक है। तो मार्केट ने क्या किया, और सेल करना कहाँ तक था वो भी मैं बता दे रहा हूँ। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मार्केट का ये एक डिमांड जोन था, ठीक है। डिमांड जोन क्यों था, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे काफ़ी सारा इम्बैलेंस जो है वो छोड़ा हुआ था। तो हमारा जो फर्स्ट टारगेट था वो यही था, ठीक है। इसके नीचे के टारगेट्स मुझे अभी ज़्यादा कंफर्म नहीं थे, बट मैंने हाँ एक टारगेट ये मान के रखा था कि मार्केट जो है अगर वहाँ से प्रॉपरली गिरता है तो यहाँ तक जो है वो आ सकता है, ठीक है। एक ये मेरा आ, वो था, ठीक है, व्यू। बट फिलहाल के लिए रिस्क ज़्यादा ना लेते हुए मैंने यहाँ पे एक डिमांड जोन को मार्क किया, बिकॉज ये डिमांड जोन से काफ़ी एग्रेसिव बाइंग आई थी, ठीक है। एंड सो मैंने लास्ट जो सेलिंग कैंडल थी, जो मेरा ऑर्डर ब्लॉक बना डिमांड जोन के लिए, उसको मार्क किया, ठीक है। नाउ आई वेटेड पेशेंटली. अब हुआ क्या, मार्केट नीचे आई, मार्केट ने खूब सारी, देखो जब मार्केट ये यहाँ पे तो लोग फंसते हैं, इस सिनेरियो में लोगों ने क्या किया, अपनी पोजीशंस बनाना चालू कर दिया, ठीक है। बहुत लोगों को लगा मार्केट नीचे ही आएगा, बिल्कुल नीचे जा रहा है ये वो, कोई बाइंग कर रहा है, कोई सेलिंग कर रहा है, और यही होती है लिक्विडिटी, ठीक है। जो बड़े प्लेयर्स जो है वो इसी लिक्विडिटी को क्या करते हैं, स्पॉट करते हैं। तो मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, बहुत सारी लिक्विडिटी बनाई। मैं बहुत पेशेंटली वेट कर रहा था, ठीक है।
बिकॉज़ अगर आप पेशेंट नहीं रहेंगे मार्केट में तो आप लिक्विडिटी का ही पार्ट बन जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद एज सून एज मार्केट ने सारी लिक्विडिटी को ग्रैब किया, अच्छा अब ग्रैब करने के बाद लोगों में यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन पे क्या आया अगर लोगों को, लोगों को लगा होगा इस ट्रेंड लाइन पे कि मार्केट ब्रेकआउट करके अब फिर से, क्योंकि मार्केट अप ट्रेंड में ऊपर जा रहा है, ठीक है। But what I saw, I saw something differently and this is what SMC do, ठीक है। तो मार्केट ने जैसे ही इस लिक्विडिटी को लिया and tap on my supply zone, ठीक है, मैंने एक एंट्री बनाई एंड उसके बाद बहुत ब्यूटीफुली मार्केट वहां से रिएक्ट देकर नीचे आ गया, ठीक है। एंड हमें जो रिस्क रिवॉर्ड मिला वो मिला around one is to five point nine three का, ठीक है, which is a very healthy trade, ठीक है। ज़्यादा रिस्क करा नहीं, सेवन टू एट रुपीज़ का हम रिस्क ले रहे हैं एक मिनट के टाइम फ्रेम में, और हमारा टारगेट अराउंड फोर्टी फोर था। तो जो मेरा प्रीमियम था मुझे याद है अराउंड फिफ्टी सिक्स से इस मूव में ही, ठीक है, इस मूव में ही मेरा प्रीमियम फिफ्टी सिक्स से अराउंड हंड्रेड के आसपास पहुंच गया था, ठीक है। फिफ्टी सिक्स से अराउंड हंड्रेड इतना शार्पली, मतलब अराउंड हंड्रेड से थोड़ा सा पहले था, नाइन्टी नाइन के आसपास पहुंच गया सिर्फ इतने से मूव में, ठीक है। और उसके बाद आई एग्जिटेड हियर अराउंड, ठीक है। अगर मैं चाहता थोड़ा वेट कर सकता था, बट मुझे यहाँ तक का कंफर्मेशन इतना नहीं था। बट हाँ, एक मैं आपको बताता हूँ मेरा कंफर्मेशन और क्या, कंफर्मेशन एज इन एक प्रोबेबिलिटी में और क्या लेके चल रहा था, क्योंकि मुझे पता है कि मार्केट ने इस ये बहुत हेवी जो है वो मूवमेंट दिखाया है, ठीक है। और अब मार्केट को ऊपर की तरफ जाना सही लग रहा है, ये दिस इज शोइंग, मतलब मार्केट अब यहाँ से बुलिश फिर से होने की तैयारी कर रहा है, ठीक है। तो हुआ क्या, मुझे एक ये चीज़ थी, मैंने लास्ट सेलिंग कैंडल को मार्क किया और एंड आई वाज वेटिंग कि मार्केट इस डिमांड जोन को अगर टैप करता प्रॉपरली, ठीक है, तो मैं एक मिनट में स्विच करता और चॉक एंड आईडीएम के बेसिस पे एक एंट्री प्लान करता, बट मार्केट ने इसको टैप करा नहीं, ठीक है, जिससे मुझे थोड़ा कंफर्मेशन नहीं था कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा भी सकता है कि नहीं। एंड ये क्योंकि लास्ट उसका मूव था तो इसमें भी मैं इतना कंफर्म नहीं था कि मार्केट शार्पली गिरने के बाद तुरंत रिकवर कर जाएगा, इसीलिए मैंने यहाँ पे ट्रेड प्लान नहीं किया, ठीक है। But this was a very good trade. बस आपको देखो यही देखना है आपको एक मिनट पे, ठीक है, जो पूरी स्ट्रैटेजी है that I will be sharing in the next video, but अभी आपको बस ये समझना है। देखो यहाँ पे लिक्विडिटी ली मार्केट ने, लिक्विडिटी लेते ही मार्केट ने शार्पली गिरा, शार्पली गिरने से क्या बनाया मार्केट ने, इम्बैलेंस बनाया, ठीक है। एज सून एज मार्केट ने इम्बैलेंस बनाया, मैंने अपने ऑर्डर ब्लॉक को मार्क किया एज इन सप्लाई एरिया को, मैंने बिल्कुल पेशेंटली वेट किया कि मार्केट जो है वो लिक्विडिटी ले ले सारी, मार्केट ने सारी लिक्विडिटी को ग्रैब करा एंड उसके बाद मार्केट ने प्रॉपरली रिएक्शन दे दिया, ठीक है। तो if you like this analysis, ठीक है, please give it a thumbs up and thank you for watching this video.